आप कि आप सब्सक्राइब को विखी छावड़ा की स्टेट राजस्ताइब जो जो प्रेश्ट किलोमेटर दूरी है वारी फार्म से और अपर अपर जाओगे छावड़ा टेरी फार्म लिखते ही हमारी लोकेशन आ जाएगी कोई भी जूगल मैप तो आज की वीडियो में कितने अनिवल दिखा रहे हैं तीनों की पीछे फीमेल का पशड़ी हैं अच्छा जी और दो बैंस और तीन गाएं आज की वीडियो में दिखा रहे हो तो सभी पसुपालक भाईयों को राम राम नमस्कार मैं संदीप स्वामी स्वागत करता हूं जी आपके अपने यूटूब चैनल पर तो जो भाई आज हमारी वीडियो आपके अपने इस चैनल पर पहली वार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सस्क्राइब करें और पास मे सभी वीडियो को अंतक पूरा देखें जो एनिमल सेल के लिए अपलब दिखाए जा रहे हैं सभी की आपको अलग-अलग पुरी डिटेल जी जाएगी तो आवी कि भाई फर्स्ट लेक्टसन में ब्याई हुए है कल रात को इसने एक फीमेल सुंदर फीमेल का अच्छा जी पीछे भीमेल का बच्छडी को जनम दिये अच्छा जी असी परसेंट जर्सी और 20 परसेंट साहिवाल याने की साहिवाल और जर्सी क्रोस ब्रीट की गाएं ऐसी गायों की जैसे दूद देने की समता और फेंट परसेंट भी अच्छी होती है ना हाइट लें तो दोस्तों कापी शांदार है खोल कर आपको गाएं चला कर भी दिखाते हैं खोलना वाई साब यह देखो संदीब जी शांता है यानि कि इसको यह नहीं पता पिजानी फरस्ट टाइम के सहां से मैंने पैर उठाना या नहीं उठाना जोंको शांता है फरस्ट टाइम में 25 सब्सक्रों दोड़ों खरा दूते देगी तो चारो थुड़ों के बीच में गेब भी देख सकते हैं दोस्तों कापी शांदार है अडर क्वाल्टी देख सकते हैं खोल कर चलाना जी हाइट लेंथ दोस्तों देख सकते हैं कापी शानदार है फर्स्ट लेक्टरसन की बच्छिया में फुल हाइट लेंथ है आप आयों के सामने हैं जो 25 लीटर प्लस इसकी बाई साब दूस समता बता रहे हैं और पीछे भी फीमल का बच्छडी है मातर एक दिन की ब्याई हुई है आप इसका प्राइज क्या रहेगा जी 85 पांसो किलोमेटर दाइरे के अंदर पहुच यानकी पंजाब रियाना दिली उपी राजस्तान के पांसो किलोमेटर चेतर के अंदर 85 अरुपे में गर पहुच प्राइज है जो बाई डेरी वेवेशाय पर काम कर रहे हैं या फर पर एक अच्छा एनिमल पालने का सुकीन है तो उनके लिए भी कापी शांदार है देख सकते हैं पीछे फीमल का बचडी है इससे आगे दूसरे नंबर पर दूसरे नंबर पर संदीब जी यह भी बिल्कुल शांत है यह भी फरस्ट टाइम ब्याई हुई है अच्छा जी त तो साइवाल नसल की गाएं दोस्तों बिल्कुल श्यांस बावकी देख सकते हैं जो इसके भी अटर क्वाल्टी चारो थणों के बीच में गेप देख सकते हैं कापी शांदार मुठी वाले थण है तो वैसाब इसके जैसे पेर में यह रसी कैसे बांद रखी जी यह हमारे पैर निकाले जो गायों में जैसे पेर बांद कर अपने दूद निकालते हैं तो उसके लिए तो जैसे यह क्यों बांदते बांद तो जैसे आदत पड़ जाए यानि कि जैसे फर्स्ट लेक्टसर में जो ताज़ा पसू ब्याने वाला हो पहले बाधन देते आद देतें क से आदत के लिए तो जैसे दूद्ञे में कोई खटपत ना करें मतलब कोल कर चलाना बॉइसाब तो इसके पिछे बच्डी है तो दोस्तो बारी गलकंबल देख सकते हैं हम्प साइज देख सकते हैं अगले पेरों के स्टीग 90 डिगरी एंगल के उपर है डूलू से में डर को टच करती हुए ना भी देख सकते हैं कलर देख सकते हैं गाएं का कापी शांदार है अच्छे पीट पुट है की हाइट लेंथ भी कापी शांदर है गाएं की तो बाइसा भी दूस्टा निकाल देगी अच्छा जी तो छोटे-छोटे मुठीदार सींग है सबाब गाएं का बिल्कुल शांत है डर क्वाल्टी चारों थोडों के बीच में गेप का पिशांदार है और इसके पीछे जो फीमिल का बचडी है वहां भी गाएं के होबू समेत है आपके सामने है जैसी गाएं वैसी फ बचडी को पिलाके तीक है और इसका क्या प्राइज जी इसका प्राइज पैंसाट यारपे तो 65 थाउजन्ट इसका प्राइज है निचे सक्रीन पर बाइसाब के नंबर शयो औरेंट से संप्रा कर सकते हैं इससे आगे तीसरे नंबर पर इसकी नसल कौन सी है जी यह राठी तो देख सकते हैं दोस्तों जो गाएं दिखाई है बिल्कुल शान सबाव की है यानिकी कोई भी गायों के दीचे फीमल काफ है और नेचर इनका बिल्कुल शांत है क्योंकि गायों में जैसे देशी ब्रीड की गायें रहती है तो उनमें क्या एग्रेस सपन रहता है गर पर बच्चे-बुचे होते हैं तो मतलब निजदीक जाते हैं तो यह भी दोस्तों देख सकते हैं कापी शांदर गाये हैं इसकी अडर क्वाल्टी देख सकते हैं चारो थणों के बीच में गेप मुठी वाल मुठी वाला पूरा थण है हाइट लेंद इसकी भी कापी शांदर है तो वैसाब यह कब की भी हुई है इसको चोथा दिन तो वैसाब जैसे आप आपने बताया कि यह राठी नसल में मेरे को यह साइवल नसल लग रही है इसमें देखो जी दुनों नसले पॉम्बिनेशन है अच्छा जी तो हाइट लेंद दोस्तों इसकी भी देख सकते हैं का अभी कित्ता के दूद्ध त्यार है जिसके दूद्ध त्यार है और पीछे इसके फीमिल का बचड़ी है यह क्या कि एक देशी ब्रीड में जो घर पर गाएं पालते हैं तो उनके लिए प्लस पॉइंट रहता है तो वैसाब यह दूद्ध कित्ता निकाल देगी अठारा प कोई जैसे आपने बताया कि 65 अरपे इनका प्राइज है तो कोई जैसे ओनलाइन इनको प्रचेज करें तो ओनलाइन में क्या प्रचेसर रहेगा जी किसी भी पसंद है वह हमेरे साथ बात करें भी यह पसंद है जी तो उसके बाद वह उसका टोकर मनी डाले अच्छा जाए तो यानि कि आपके मतलब आपकी तरफ से दोनों खुली चूट है अच्छा जी अगर कोई जैसे यह नी कहेंगे भी आप हमारा वीडियो कोल पर वीडियो कोल भी अच्छी तरह आगला देखके तूस देखके फिर यानिकि ओनलाइन ओफ लाइन दोनों की सुभीत है अगर क कोई भाई जैसे कोई विगाई पसंद करता है तो उसकी पहले टोकन में डाल दे क्योंकि आपका काम सेल प्रचेज गया है अगला कहता भी में वहां से चला है जैसे लास्ट हुआ हुआ है और आते हुए किसी बंदे ने मेरे पास उसके बाद यादे गटे बाद किसी ने ब चलाना जी खोल कर चलाना वाई साब 11-12 अच्छा जी वैसे शांत सबाव में अच्छा जिकत नहीं है जी तो ब्यांत कौन सा जी दूसरे ब्यांत की जोटी है बच्चा डेड हो चुका है किते समय की ब्याई हुई है जी 13-14 दिन की ब्याई हुई है अडर कुवाल्टी दोस से 14 दिन की ब्याई हुई है बच्चा इसका डेड हो चुका है अडर कुवाल्टी चारो थणों के बीच में गेप देख सकते हैं कापी शांदार है और अभी दूद निकालने वाड़ा 11-12 लेटर दू त्यार है और वैसा इसका प्राइज इसका प्राइज बहतर यह रुप यह दाने पर भी लग जाती है अच्छा जो कस्टमर ले सोई समझते यानिकी ताजा ब्याई हुई है जैसे मतलब अभी पूरी सेट नहीं हुई अच्छा जी इससे आगे पांच में नंबर पर आंजी खोल कर चलाना जी कि तो पांच में नंबर पर यह प्रसा है दोस्तों जो वाई डेरी वह सधार पर काम करते हैं उनके लिए बेंस आए देख सकते हैं बेंस के ब्यास की एक मेने की मैने की बेही हुई है यहां प्रडर की चुड़ाई भी कापी शांदर देख सकते हैं बाईयों के लिए चारों थड़ां को बीच में गेप सोड़ा से 17 लिटर दूद्ध त्यार है और इसका प्राइज भाई साब दूपता है वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में सभी भाईयों का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद